गुरकपुर में डीजे बजाने को लेकर दलित की हत्या हुई है जिसकी गूंज अवल लखनों में भी सुनाई देने लगी है मायवती ने सूबे की कानून विवस्था को लेकर सवाल उठाए बुदुवार को सीम योगी आदितिनाथ के जिले गुरकपुर में एक दलित की हत्या के बाद सियासस चुरू हो गई है बसपा सुप्रीमो मायवती ने ट्वीट कर घटना की निंदा की साथी कानून विवस्था पर भी बड़े सवाल खड़े कर दिये मायवती ने ट्वीट कर लिखा कि यूपी में आप्राधिक तत्वों के होसले कितने बुलंध हैं इसका एक और नमुना आज गुरकपुर के चिल्लापुर शेत्र के रुदौली में देखने को मिला जब अवैद खनन करने वाले गिरों ने दलित परिवार पर हमला करके एक व्यक्ति की हत्या कर दी और अन्य कई लोगों को घायल कर दिया ये अती दुखद है और अती निंदनिय भी मायवती ने ट्वीट में आगे लिखा यूपी सरकार घटना का तुरन संग्यान लेकर सभी नामजद लोगों के खिलाफ ततकाल उचित धाराओं में सक्त एक्शन लेने के साथ ही अपराध नियंतरिन और इस प्रकार के सामाजिक और राजनितिक अपराधों और उत्पीडन के खिलाफ सक्त कारिवाई करें ताकि अपराधिक तत्वों पर अंकुष लगा सकें और बीएसपी की ये मांग है बतादें के गुरकपुर के रुदॉली गाउं से गुजर रही ट्रैक्टर ट्रॉली गुजरने के दौरान उस पर अशलील गाना बजाने को लेकर विवाध हुआ था ग्रामिनों के अशलील गाना बजाने को लेकर पडोज के गाउं के आरोपियों ने हमला कर दिया इस दोरान ट्रैक्टर चॉली लेकर आए लोगों की ओर से एक दबंग ने असलहे से फायर कर दिया इस घटना में रुदौली गाउं के एक शक्स की मौत हो गई जबकी दो लोग गंभी रूप से खाय हो गए घटना के बाद रुदौली में तनाव को देखते हुए भारी पोलिस बल तनाद कर दी गई घटना के बाद पोलिस ने पीडित की शिकायट दर्ज की SSP ने बताया कि घटना स्थल का निरिक्षिन किया गया है फोरेंसिक टीम ने साक्षि संकलन किया है पैजनों की तहरीर पर घटना में समलित लोगों के नामजद तहरीर दी गई जिस पर मुकदमा पंजिकरित किया गया है आरोपियों की गिरफतारी के लिए स्थानिय पुलिस के साथ स्वाट और एसोजी और क्राइम ब्रांच की टीम को लगाया गया है घटना की जाच के लिए SP South और CEO गोला के निर्देशन में एक टीम लगाई गई है और CCTV की मदद से जाच की जा रही है घटना सलका रिक्षन मेरे द्वारा और सभी सिर्या दिकारियों द्वारा फॉरेंसिक टीम द्वारा कर लिया गया है परिवार जन्नों द्वारा इस घटना में समलिक लोगों को नामज़त करते हुए एक तहरीर स्थाना बड़ा लगाई पर दी गई है जिसके मुकदमा पंजी गृत कर लिया गया है अब रुक्तों की गिरफतारी के लिए स्थानिया पुलिस के साथ साथ स्वाट, सोजी और क्राइम ब्राच की टीम को भी लगाया गया है घटना की सभी पहलों पर जाच करने है तो स्वाट और सियो गोला के निर्देशन में एक टीम नजाई गई है स्थानिया जो लोग प्रतेक्ष घट्षी से उनसे घटना की सभी जानकरियां ली जा रही है CCTV में भी जो चीज़ें कहा हुई है उसको भी लेकर के देखा जा रहा है बहराल पुलिस मामले की जाच में जुटी है लेकिन पूरे गाउं में तनाव का महौल है इसके लिए पूरे इलाके में भारी पुलिस बल तैनाथ किये गए हैं और अब मायवती के ट्वीट के बाद घटना पर सियासत भी शुरू हो गई है